तो गीतो दास कैसे बोल पाए क्या बोल पाए जैसे दास ने पिछली दफ़ा भी कहा था तो इस प्रकार से इतने बरसों में कुछ शब्दों के रूब में विचार भी रखने नहीं आए तो इस प्रकार से ये गीतो अभी कितने बरस कभी बोला नहीं और पिछली दफ़ा जो एक दो लाइने बोली और फिर जैसे दास ने कहा था जहां जहां पर भी दास को फिर साल भर में जाने का मुख़ा मिला तो सबी जगह पर फिर वही फर्माईश आती रही तो दास को तो गीत भी नहीं आता आपके गीत सुन सुन कर ही खुशी मिलती रही है तो आपने तीन दफा तालिया विजाए इस कहां तो गीत भी तो सुनी लिया है तो दास ने पिछली दफा जो दो तीन लाइने बोली वो पंजाबी में बोली तो वैसे मूल रूप में वो गीत तो हिंदी का था जो लिखने वाले ने हिंदी में लिखे थे लेकिन वो सहज में ही शब्द पंजाबी के निकलने शुरू हो गए तो दास उसी को उसके अपने रूप में ही वो दो लाइने रखने की कोशिश करता है तो तीन दफा पानी पिया तो इसें दाजा लगी गया होगा तु ही है आस मेरी तु ही मेरा सहारा तु ही है आस मेरी तु ही मेरा सहारा तेरे चरनों में दाता बिते हर पल हमारा तुही है आस मेरी तुही मेरा साहारा तेरे चरनों में दाता बिते हर पल हमारा तुही है आस मेरी चरनों में दाता बिते हर पल हमारा तुही है आस मेरी तो आज जो प्रोग्राम हुआ तो इसमें भी अधिक गीत पंजाबी के ही थे तो एक आदलाइन पंजाबी में भी दात पोशी करता है किदा करा तेरा शुक्रिया दाता तेरे एहसान दा किदा करा तेरा शुक्रिया दाता तेरे एहसान दा किदा करा तेरा शुक्रिया तू बख्षिये मैंनु जिन्दगी मैं क्यों ना करा तेरी बंदगी तू बख्षिये मैंनु जिन्दगी मैं क्यों ना करा तेरी बंदगी तू बिमार को राजी कर दिता दूर बिमार को राजी कर दिता जित्थे नुस्खा ना चले आलुक्मान दा कित्दा करा तेरा शुक्रिया सासंग जी साथ